अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य राम अवध यादव मुंबई आए हुए हैं। श्यामलाल यादव के ऑफिस में News Alert Hindi चैनल से मुलाकात की। वहां उन्होंने विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की और भाजपा सरकार पर महंगाई बढ़ाने तथा रोजगार की दिशा में कोई काम न करने का आरोप लगाया। मुलाकात के दौरान राम अवध यादव ने क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं।
मैं तो सर्वप्रथम बड़े भाई श्यामलाल यादव जी और उनकी पूरी टीम को दशहरा के अवसर पर और आप मीडिया बंधु को भी दशहरा के अवसर पर ढेर सारी बधाई देता हूँ। रहा सवाल कांग्रेस की नीतियों का, तो मैं एक किसान परिवार से आता हूँ। मेरे परिवार में कोई राजनीति में नहीं रहा है। कांग्रेस पार्टी ने किसान परिवार के बेटा को ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का मेंबर बनाया और आज मैं सोनिया प्रियंका गांधी जी के साथ कोऑर्डिनेटर हूँ उत्तर प्रदेश में। और प्रियंका जी ने एक विश्वास के साथ जो हमारा समाज ओबीसी हो, चाहे एस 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 सी हो, चाहे माइनॉरिटी हो, जो लोगों दबे कुचे कुचले लोग थे, उनको आज खास करके आगे लाने का काम कर रही हैं और उस दिशा में उत्तर प्रदेश में काम भी हो रहा है, जिसका रिजल्ट है कि एक मजदूर व्यक्ति जो थे कुशीनगर से विधायक हमारे कांग्रेस पार्टी के, तुमकही राज से अजय कुमार लल्लू जी, जो मजदूरी करते थे, उस मजदूरी करने वाले व्यक्ति को जो 2012 में एमएलए बनते हैं, 2017 में दोबारा फिर एमएलए बनते हैं, कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता थे, उस व्यक्ति को आज उन्होंने उत्तर प्रदेश जैसे हिंदुस्तान के सबसे बड़े प्रदेश का अध्यक्ष बनाया। यह इशारा कर रहा है कि आने वाले कल में कांग्रेस पार्टी गरीबों, पिछड़ों या आदिवासी, माइनॉरिटी सभी वर्गों को आगे करके उनके हक और लड़ाई को लड़ने जा रही है। रहा नीतियों का, साथियों, कांग्रेस के सरकार के दौरान जो भी बड़े-बड़े काम हुए थे, चाहे कल कारखाने लगे थे, चाहे तमाम रोजगार के अवसर थे, तमाम शिक्षण संस्थाएं खुली थी, आज एक एक करके बंद हो रही हैं। आज जब से इन्होंने नोटबंदी और जीएसटी लाया, तमाम रोजगार धीरे-धीरे बंद होते जा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के लोग केवल भावना भड़का करके हिंदुस्तान के लोगों को गुमराह करने का काम कर रहे हैं। और यही स्थिति रही तो आने वाला कल जो है, खास करके हम लोगों की पीढ़ी तो जो झेलेगी ही झेलेगी, हम लोगों की जो अगली पीढ़ी है वो हमें माफ़ नहीं करेगी अगर हम नहीं चेतेंगे। क्योंकि आज रोज़गार एक तरह से बंद होते जा रहे हैं, नए रोज़गार आ नहीं रहे हैं।
तो आने वाला स्थिति देश की क्या होगी किसी से छिपा नहीं है।
रोजगार कम हो रहे हैं और स्थिति खराब हो रही है और भाजपा जो है हिंदूवाद पे चल रही है, राष्ट्रवाद पे चल रही है, 270 की बात करती है, रोजगार की तो बात ही नहीं करती है और उस पर कांग्रेस बहुत अच्छी तरीके से प्रहार नहीं कर पा रही है।
जी।
क्या कांग्रेस सक्षम नहीं है कि इसको जवाब देने के लिए?
देखिए, मैं एक चीज़ बता दूं साफ साफ आपके चैनल के माध्यम से, मैं हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी और जो हिंदुस्तान के गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, जो हिंदुस्तान को एक हिटलर शाही की तरह से चलाना चाह रहे हैं और आज उन्होंने पूरे जो हिंदुस्तान के जो बड़े बड़े उद्योग घराने हैं, गिनती के आठ दस हैं, उनके उनको साथ लेकर के एक केंद्र की सरकार चल रही है। पूरे हिंदुस्तान की जो आम जनता है इस सरकार से उससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि इनकी फंडिंग बड़े उद्योग घराने के लोगों से हो रही है। बड़े उद्योग घराने के लोग सरकार से बड़े बड़े काम ले रहे हैं। मैं उदाहरण के तौर पर करना चाहता हूं कि जब यूपीए की सरकार थी डॉक्टर मनमोहन सिंह की, उस दौरान रिलायंस के तमाम पेट्रोल पंप आपको बंद दिखे होंगे। आज सारे पेट्रोल पंप रिलायंस के खुल गए हैं जगह जगह, पूरे देश के स्तर की बात कर रहा हूँ। आज ट्रेन रेलवे को भी निजीकरण के क्षेत्र में ले जाया जा रहा है, जैसा कि अभी आप लखनऊ से दिल्ली की तेजस ट्रेन को आपने देखा होगा चार दिन पहले जोगी जी हरी झंडी दिखा करके रवाना किए हैं। तो तमाम ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं। आरक्षण की बात होती है, आरक्षण तो ये मार ही रहे हैं हम लोगों को ओबीसी एससी का हक, और आरक्षण मैं सपोज करता हूँ आरक्षण का रहेगा भी तो हम आरक्षण का कैसे लाभ लेंगे जब हमारे तमाम जो सरकारी संस्थान हैं बंद होते जा रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में ये देते जा रहे हैं, तो उस उस क्षेत्र में हमें कहाँ फ़ायदा मिलेगा। तो कहीं ना तो कहीं ओबीसी एसटी के लोग भारतीय जनता पार्टी की बातों में आकर के गुमराह हो गए थे। आज वो लोग एक एक व्यक्ति सोच रहा है कि हमसे कहीं ना तो कहीं गलती हुई है। उसका नतीजा रहा कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी को झटका भी लगा। रहा सवाल 2019 में वापसी की, तो इन्होंने ऐसा कश्मीर में एक हालात पैदा करके पुलवामा का एक माहौल बनाया कि देश की सुरक्षा हम ही कर सकते हैं। लोग इनकी भावना में बहक गए। आज उस भावना में बहकने की स्थिति ये है कि इस समय आर्थिक मंदी से हिंदुस्तान बहुत बुरी तरह से गुजर रहा है। जबकि जब हमारी यूपीए की सरकार थी, मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, 2008 में पूरे दुनिया में मंदी के दौर से पूरा विश्व घूम रहा था, उस समय भी हिंदुस्तान मंदी से प्रभावित नहीं हुआ था। लेकिन आज क्या बात है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आज हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था चरमरा गई है। हजारों हजारों करोड़ रुपया लेकर के लोग विदेशों में भाग जा रहे हैं, रोजगार के एक अवसर नहीं मिल रहा है। जाति धर्म के नाम पर ये लोगों को बांट करके अपनी रोटी सेक रहे हैं। मैं आपके चैनल के माध्यम से खास करके इस मुंबई प्रवास के दौरान मैं उत्तर भारतीय लोगों से अधिक से अधिक मिलने का प्रयास किया और उनसे अपील करना चाहता हूं कि आप उत्तर भारतीयों भाइयों, आपका हित कांग्रेस पार्टी ही कर सकती है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो सभी जाति धर्म को लेकर के चलती है, न वो किसी व्यक्ति विशेष किसी एक धर्म को लेकर नहीं चलती। आज आपके माध्यम से एक अपील है कि आप कांग्रेस और एनसीपी, समाजवादी पार्टी और दो एक क्षेत्रीय पार्टी जो कांग्रेस के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है महाराष्ट्र में, आप उनको जिताइए, नहीं तो आने वाला कल बहुत ही खराब होगा। और महाराष्ट्र के विकास के लिए कांग्रेस, एनसीपी, समाजवादी पार्टी की सरकार को आप लोग बनाइए, जिससे कि महाराष्ट्र का विकास हो और इनको दिल्ली में भी झटका लगे। क्योंकि हमेशा देश की सरकार, चाहे राष्ट्रीय सरकार हो या प्रदेश की सरकार हो, वहाँ जब विपक्ष मजबूत रहता है तभी आम जनता का कल्याण होता है, उनकी बातें सुनी जाती है। इस समय जो केंद्र की सरकार है, मोदी शाह की सरकार है, यह पूरे विपक्ष को कुचलने का काम कर रही है। मैं उदाहरण के तौर पे कहना चाहता हूं कि अभी कांग्रेस पार्टी का कोई मंत्री, सांसद, विधायक, समाजवादी पार्टी का सांसद, मंत्री, विधायक, बहुजन समाज पार्टी का मंत्री, विधायक, आरजेडी का मंत्री, विधायक, वो जब उस पार्टी में रहता है तो अपराधी है, लुटेरा है, और जैसे इनकी पार्टी में आकर के ज्वाइन करता है भारतीय जनता पार्टी में, गंगा की जल की तरह से वो पवित्र हो जाता है। इसको हमें देखना पड़ेगा।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र में चुनावी माहौल है, ऐसे में भाजपा और शिवसेना ये बोल रही है कि उनके ही मुख्यमंत्री बनेंगे।
जी। जी।
क्या कांग्रेस ये सरकार बनाएगी या विपक्ष में बैठेगी?
देखिए, जैसा कि मैं दो तीन अक्टूबर से पूरे मुंबई में घूम रहा हूँ, मैंने देखा कि लोगों में सरकार बदलने का पूरा पूरा मन बना लिया है और निश्चित तौर पे जो 21 तारीख को यहाँ की मुंबई और महाराष्ट्र की जनता जब मतदान करने निकलेगी सुबह आठ बजे, तो अपने अंतरात्मा की आवाज़ से जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गरीब, किसान, मजदूर सबको छलने का काम किया है, उसका बदला 21 तारीख को अपने मत के अधिकार के माध्यम से लेगी और जब 24 अक्टूबर को गणना होगी तो निश्चित तौर पर महाराष्ट्र में पुनः एक विकास की सरकार कांग्रेस, एनसीपी, सपा गठबंधन की सरकार बनेगी।
एक अंतिम सवाल ये है कि योगी सरकार में ऐसा कहा जा रहा है कि यादव का ज़्यादा हत्या हो रही है, तो क्या इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, मैं चूँकि उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल और आजमगढ़ से आता हूँ। आजमगढ़ एक ऐतिहासिक जिला है जो पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं हिंदुस्तान में की राजनीति में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार में यादव को निशाना पर रखा गया है और यादवों का जिस तरह से शोषण हो रहा है, इस तरह का शोषण तो अब तक उत्तर प्रदेश के इतिहास में किसी भी सरकार में नहीं हुआ है। चाहे वो बहुजन समाज पार्टी की भी सरकार रही हो, उसमें भी इस तरह का अत्याचार नहीं हुआ है जिस तरह से यादव के नाम पे पूरे उत्तर प्रदेश में यादवों को टारगेट किया जा रहा है। मैं आपके चैनल के माध्यम से योगी सरकार का निंदा करता हूँ और योगी सरकार को चेतावनी देना चाहता हूँ कि यादव ऐसी कौम है कि जो अपने संघर्ष के बल पर उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश में, एक चाहे वो शिक्षा जगत के माध्यम में हो, चाहे राजनीति के क्षेत्र में हो, हर क्षेत्रों में यादव समाज के लोग अपने प्रतिभा के बल पर आज पूरे देश और प्रदेश में नेतृत्व कर रहे हैं। इनको अगर दबाने की कोशिश आप करेंगे तो निश्चित तौर पर जब आग बाहर लगती है तो उसकी आंच से आदमी भी, सामने वाला भी झुलसता है, तो आप भी झुलस जाएंगे। और यादव कौम इतनी जागरूक है कि उसको आप दबा नहीं सकते, क्योंकि यादवों ने शिक्षा से लेकर के राजनीति के क्षेत्र में अपने प्रतिभा के बल पर, किसी का मैं मान, मेरा व्यक्तिगत मानना है, मैं पार्टी लाइन से हट के कह रहा हूँ कि किसी का योगदान नहीं है। निश्चित तौर पर यादव के आज बगैर बेटा I S I P S बन रहा है, P, P P S S S बन रहा है, डॉक्टर बन रहा है, इंजीनियर बन रहा है, तो निश्चित तौर पर उसकी प्रतिभा है, उसकी मेहनत है, उसके परिवार का योगदान है। और उत्तर प्रदेश में ये सही है कि यादव के नाम पे यादवों का शोषण हो रहा है, चाहे वो उत्तर प्रदेश के या-, यादवों में आई ए एस अफसर हों, पी सी एस अफसर हों, पी पी एस अफसर हों, उनको भी जाति के नाम पर टारगेट किया जा रहा है। तमाम अच्छे लोग अफसर हैं जिनको इसलिए नहीं पोस्टिंग हो रही है कि यादव है। भारत, जबकि भारतीय जनता पार्टी कहती है कि सबका साथ सबका विकास, हम सब, सब लोगों को साथ लेकर चलेंगे। क्या सब लोगों में यादव नहीं आता है?